नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल Everyday Inspiration में। दोस्तों, vastushastra में कई आसान उपाय बताए गए हैं जिनको अगर आप करते हैं तो आप धन दौलत ऐश्वर्य की प्राप्ति कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आपको बता दें कुछ ऐसे टिप्स जो ये चीज़ें सोते वक्त तकिए के नीचे रखकर अगर आप सोते हैं तो आपकी किस्मत बदल सकती है। वास्तु के अनुसार हर सोमवार को सोने से पहले तकिए के नीचे सिंदूर रखकर सोने से व्यक्ति जिंदगी में तरक्की की सीढ़ियां चढ़ने लगता है। लेकिन ध्यान रहे, सोमवार को तकिए के नीचे रखा हुआ सिंदूर अगले दिन मंगलवार को हनुमान जी को अर्पित करना ज़रूरी है। इससे व्यक्ति न केवल कार्यक्षेत्र में प्रगति करता है बल्कि मंगल का प्रभाव भी इससे कम हो जाता है। vastushastra के अनुसार तकिए के नीचे चांदी की मछली रखना बेहद शुभ माना गया है। इससे शुक्र ग्रह मजबूत होने में मदद मिलती है। ऐसा करने से व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि लौट आती है और व्यक्ति ऐश्वर्य संपन्न हो जाता है। हिंदू धर्म में लोहे को शनि का कारक माना गया है। रात को सोते समय अगर लोहे का छल्ला या लोहे की कोई भी वस्तु तकिए के नीचे रखकर सोई जाए तो नेगेटिव एनर्जी दूर होती है और शनि की विशेष कृपा प्राप्त होती है। सफ़ेद कपड़े में सौंफ बांधकर तकिए के नीचे रखकर सोने से राहु दोष दूर करने में मदद होती है। ऐसा करने से आपको बुरे सपने और मानसिक परेशानियों से छुटकारा मिलता है। इस उपाय को करने से राहु का बुरा प्रभाव भी कम होता है।
आशा है कि आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।